तो जय हिंद दोस्तों, हम लोग अपने एपिसोड्स को आगे बढ़ाते हुए पहुंच चुके हैं Southern Dynasty पर। हम लोग अपने इस सीरीज में 45 इयर्स prelims के PYQs कर रहे हैं और हमने ancient history से शुरू किया हुआ है। ऑलमोस्ट 200 क्वेश्चंस कर चुके हैं हमने और सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आज इस एपिसोड में Southern Dynasty करने वाले हैं। सो लेट्स बिगिन दिस। तो हम लोग का पहला प्रश्न है, Byzantine government is compare to Cholas और ओके, बीजंती, मैंने, मैंने बीजक सुना हुआ है, कबीर, कबीर का बीजक करके।
हाँ। आज तक नहीं सुना, पर आज तक बिजंती नहीं सुना मैंने।
हाँ, बीजंती भी नहीं सुना मैंने, मैंने भी नहीं सुना। शायद हमको लगता है कुछ तो यहाँ पर इश्यू है शायद, पता नहीं। <laughs> नो आइडिया। अगर मैं लॉजिक भी लगाऊं,
क्या होगा ये ये क्या है ये? हाँ, लॉजिक लगाएँगे तो फिर मेरे को जहाँ तक लगता है कि देखिए डिस्प्ले ऑफ वेल्थ अगर उस पर जाएँ तो मेरे को अगर बिजंती नाम नहीं पता है तो यानी चोला जितना तो वेल्थ किसी नहीं होगा, राइट?
हम्म, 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो मुश्किल है अपने आप में करना।
हम्म, हम्म,
फिर मेरे को जो अट्रैक्टिव दिख रहा है वो एकदम से एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दिख रहा है, क्योंकि चोलाज उनके लिए जाना जाते थे डिसेंट्रलाइज्ड के लिए,
हम्म, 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 हम्म।
तो वो हो सकता है। रूरल डेमोक्रेसी ए या बी, ए ज्यादा अट्रैक्टिव है अब एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम सबसे बढ़िया मौर्य का, और रूरल डेमोक्रेसी और वो जो पूरा विलेज का जो हम आजकल बोलते हैं कि लोकल गवर्नमेंट जो हमने अब अ, लगाई है 73 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में, वो और चोला सिमिलर थे। आया था ना बीच में जब वो मूवी मूवी रिलीज हुई थी, अ, किसकी किसकी मूवी रिलीज हुई थी जिसमें ऐश्वर्या राय भी है,
अच्छा अच्छा, वो साउथ इंडिया की कोई मूवी थी शायद।
रिसेंट में जो आई है, तो हाँ बहुत फेमस हुई थी वो, चोलास के ऊपर ही थी, याद नहीं मुझे, हम मूवी नहीं देखता, न्यूज़ पढ़ते हैं बस मूवी की।
अच्छा।
<laughs> तो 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 उस टाइम पे ये आया था, और रूरल डेमोक्रेसी और वाटर हार्वेस्टिंग के मेथड्स के लिए जाने जाते हैं ये।
<laughs> हम्म,
तो इसमें अगर मुझे लगाना होता तो मैं रूरल डेमोक्रेसी लगाता, पर मुझे पता नहीं है बिजंती गवर्नमेंट क्या है।
ओके ठीक है, मैं इसको विकिपीडिया से सर्च करके कुछ तो अगर मिलेगा मुझे तो साइड में मैं लिख दूंगा।
लेट्स सी। हम्म
ओह, ओके, वन का आंसर डी है, डिस्प्ले ऑफ वेल्थ। पता नहीं कैसे सही है, बट चेक करेंगे इस पर, इस पर काम करेंगे।
डिस्प्ले होता है, हाँ पता नहीं, चेक करना पड़ेगा। हाँ
Who was the first, who was the famous Deccan Hindu king whose fleet crossed the Bay of Bengal with an army and conquered a number of states in Sumatra, Java and Malaysia? क्योंकि चोलास का ये काम है, ठीक है, महिपाला पुलकेशान तो नहीं है। राजा राजा चोला जो पह-, पहला, पहला मतलब पहला मोस्ट पावरफुल चोला थे, उसके बाद उनका जो बेटा है राजेंद्र चोला।
बिल्कुल।
तो जब मैं ये पढ़ रहा था, अ, चोलास के बारे में, तब मुझे बहुत इंटरेस्टिंग चीज मिला।
पहला मुझे मिला कि राजा राजा चोला जो थे इन्होंने सुमात्रा जावा को कब्जा किया, कब्जा कर लिया था। सुमात्रा जावा एग्जैक्टली वर्ड नहीं मेंशन था, वहां पर मेंशन था शैलेंद्र डायनेस्टी। तो कहा, हाँ
अच्छा, शैलेंद्र तो पर श्रीलंका का है।
ओके, शैलेंद्र श्रीलंका का है? नहीं नहीं, शैलेंद्र उधर का है, शैलेंद्र साउथ ईस्ट एशिया का है।
जी। अच्छा, मेरे को तो श्- श्रीलंका ही याद था।
हाँ, Shailendra dynasty south east Asia का है, जावा, जावा का है।
जावा जावा, हाँ ठीक ठीक ठीक।
हाँ, जावा का है।
ठीक ठीक है।
तो जब मैं ये पढ़ रहा था तो मुझे पता लगा कि राजा राजा जो, जो थे उन्होंने शैलेंद्र डायनेस्टी को कब्जा कर लिया था। उसके बाद मैं जब राजेंद्र चोला के बारे में पढ़ा तो मुझे पता चला कि राजेंद्र चोला जो थे श्रीलंका, श्रीलंका का कुछ अलग नाम है, सीलोन कहते हैं उसको, सीलोन कहते थे उसे।
हम्म हम्म। सिलोन सिलोन।
हाँ, सीलोन को उन्होंने कब्जा कर लिया था। तो मेरे दिमाग में चमका कि भाई राजा राजा जो थे वो उतना दूर जाकर के शैलेंद्र डायनेस्टी को कब्जा कर लिए और श्रीलंका को नहीं किए, ऐसा क्यों किया उन्होंने? <laughs> तो वहां से मुझे ये स्टोरी याद रह गई है, तो उसके हिसाब से मेरा आंसर ए हो जाएगा।
हाँ हाँ, ये राजा राजा का ही है सबसे पहले। तो ऐसा ये तो है, मेरे को जहां तक ये याद है कि श्रीलंका को रिकैप्चर किया है, मतलब पूरा तरह से कैप्चर नहीं कर पाया था राजा राजा वन, जहां तक मुझे याद है।
ओके ओके ओके
अ, तो राजेंद्र वन सक्सेसफुल हुआ था एक्चुअली में, एक्सपीडिशन भेजा गया था, राजा राजा का फेल हो गया था मेरे ख्याल से, ऐसा कुछ था।
ओके। हम्म,
इसीलिए राजेंद्र चोला ने कराया सीलोन को बाद में।
तो का आंसर टू का, ओके, टू का बी दिया हुआ। I think it is wrong, it is wrong. मैं आपको दिखा भी सकता हूँ अगर। आह,
हाँ, राजा राजा नहीं किया है वो तो कोई है ही नहीं, नॉन फैक्ट है।
राजा राजा जो थे, जो थे इन्होंने शैलेंद्र एम्पायर को naval expedition against Shailendra empire.
नेवल एक्सपीडिशन। हम्म,
और आपको जो राजेंद्र थे उन्होंने देखिए strongest Bay of Bengal was converted into Chola lake, और इन्होंने श्रीलंका पे कब्जा किया था, कॉन्क्वर्ड होल श्रीलंका। तो आपने बताया कि शायद थोड़ा सा पार्ट किए होंगे श्रीलंका का, तो ये इन्होंने पूरा का पूरा श्रीलंका कब्जा कर लिया था। ओके, मालदीव आइलैंड को भी इन्होंने कब्जा कर लिया था राजा राजा जी थे। ओके, ये पूछ सकता है इस बार शायद माल-, मालदीव्स वाला,
हाँ, चेरा पंड्या
हाँ ये मुझे पता नहीं था। ओके, तो इसका आंसर देखिए थोड़ा सा ये है डिस्प्यूटेड है, अगर किसी को कुछ और मिले तो जरूर बताइएगा, हमारे हिसाब से तो आंसर यही हो जाएगा। Cholas had a conquest of South East, क्या शॉर्ट स्टेटमेंट डाल दिया है।
अभी देखा हमने।
हाँ। अ, <laughs> कम से कम एशिया लिख देता।
<laughs>
They had developed a strong fleet, obviously उसका स्ट्रॉन्ग फ्लीट था, इस कारण से ही तो साउथ ईस्ट को कब्जा किया। बिना स्ट्रॉन्ग फ्लीट का कैसे कब्जा करता? फ्लीट का मतलब होता है शिप का समूह।
तो मेरे हिसाब से आंसर ए हो जाएगा।
या एक सेकेंड एक सेकेंड। ये तो है कि स्ट्रॉन्ग फ्लीट है, पर कॉन्क्वेस्ट का मत कॉन्क्वेस्ट क्यों किया उसका रीजन होना चाहिए ना।
हम्म हम्म,
They had a conquest of South East, तो क्यों कॉन्क्वेस्ट क्यों की- था, मतलब उन्होंने उनको क्या रीजन था कॉन्क्वेस्ट करने का? ऐसा तो नहीं हो सकता कि भाई स्ट्रॉन्ग फ्लीट है तो कॉन्क्वेस्ट कर लेते हैं। ये तो ऐसा होगा कि मेरे पास बैट है तो मैं खेलूंगा, या मेरे पास खिलौना है तो मैं मार दूंगा, गन है तो मैं मार दूंगा किसी को।
हाँ। <laughs> ओके, ये समझ गया।
तो मुझे जहां तक लगता है कि दोनों इंडिपेंडेंट फैक्ट्स हैं। स्ट्रॉन्ग फ्लीट थी और कॉन्क्वेस्ट भी किया था। वो ये अगर यहाँ पे ये लिखा होता कि अ, मान लीजिए कोई रिलीजन को स्प्रेड करना है या फिर ट्रेड रूट ब्लॉक हो रहा था, ऐसा कुछ होता जो कि कंपेल कर रहा है जाने के लिए, तो वो मेरे ख्याल से रीजन बेहतर होता।
हम्म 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 हम्म।
I believe ये रीजन लग नहीं रहा मुझे।
तो मुझे बहुत अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। मैं एग्जाम में आऊंगा तो मैं यही मारूंगा, क्योंकि मैं ये दिमाग में अपना सेट कर लिया हूँ कि हल्का सा भी अगर कनेक्शन हो तो सेफ साइड खोलूंगा, यही मारूंगा।
हम्म।
मैं एक सवाल के कारण अपना पूरा रणनीति बदलूंगा नहीं बदलूंगा नहीं मैं। <laughs> क्योंकि
हाँ पर मतलब एकदम से लग रहा है ना ये ये थोड़ा वो चमक रहा है मुझको और कुछ नहीं। अगर ऐसा होता कि थोड़ा अजीब लग रहा है मुझे बोलते समय, और कुछ नहीं है।
ठीक है, मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि अब मुझे असर्शन और रीजन वाला कुछ सवाल को और सॉल्व करना पड़ेगा ताकि एक प्रॉपर रणनीति सभी सवाल की बुनियाद पे बनाया जा सके। थोड़ा सा मेरा कॉन्सेप्ट ढीला है ये असर्शन और रीजन में, थोड़ा सा थोड़ा सा इस पे काम करने की आवश्यकता है।
हाँ।
ठीक है, इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर जो है थ्री का बी है भाई। मेरे सारे सवाल गलत हो रहे हैं, ये गलत हो गया, ये तो बनाई।
<laughs> अभी तक हमारी जीरो थ्री।
ओके, तो
पर ये तो पुराने वाले हैं, ये तो एक कोई सोर्स लिख देता है आंसर उसके ऊपर रहता है, तो ऐसा कुछ नहीं है अभी तक।
हाँ,
ये जब तक आप 2013 के ऊपर नहीं जाएंगे तब तक कोई कॉन्क्रीट नहीं है।
which dynasty was well known for excellent village administration? Okay, हमने बात किया अभी, चोला है, चोला है।
अभी बात करी थी यार।
फोर का सी, ये गलत नहीं होना चाहिए था। हाँ ठीक है। <laughs> इज्जत बच गया हमारा।
हाँ चलो, खाता खुल गया जी।
The earliest evidence of Jewish community settling in India is provided by the charter of Jewish community. Chola, Pandya, Chera, Vijayanagar. हम्म मुझे जहां तक याद आ रहा है, मैंने पढ़ा है विजयनगर के एम्पायर के अंदर में कि वहां पर चारों धर्म के लोग साथ रहते थे, अच्छे से रहते थे। मुझे ये स्टोरी इसलिए याद रह गया क्योंकि वहां पर स्टेटमेंट लिखा हुआ था, क्रिश्चियन,
अच्छा।
हिंदू, जीविश और मूर। तो मुझे लगा यार मूर कौन सा धर्म है जो मुझे नहीं पता। तो मैंने <laughs> तो मैंने सर्च किया उसको और मूर का मतलब होता है मुस्लिम। तो वहां से मुझे याद रह गया कि जीविश का वर्ड वहां पर मेंशन देखा था मैंने, विजयनगर वाला एनसीईआरटी में देखा था मैंने।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
तो बी तो है, परंतु अर्लीस्ट है कि नहीं ये मुझे नहीं पता, क्योंकि विजयनगर तो बहुत बाद में आया है और चेरा चोला पांड्या तो बहुत पुराना पुराना है, हो सकता है पहले आए हो वो लोग। तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउट है मुझे।
एक बार बीच में कभी मुझे पता नहीं वो आर्टिकल कब रिलीज हुआ, तुमने पढ़ा था कि नहीं, एक बार ही किसी एक राजा का कहीं वो भी है, मेमोरियल बनाया हुआ है बाहर के देश में, शायद इसराइल में बनाया हुआ है शायद, या पोलैंड में समथिंग कहीं, जिसने एक्सेप्ट किए थे ज्यूइश कम्युनिटी के लोगों को।
हम्म।
अब वो अर्लीस्ट है कि नहीं वो मुझे पता नहीं, पर उस संदर्भ में मैंने ये देखा था कि सबसे पहले जो जूस थे वो मालाबार में रहते थे, मालाबार जूस के नाम से जाना जाता है। जब वो आर्टिकल आया था तब मैंने देखा था, तो उस हिसाब से है। बस ये था कि मालाबार का वो कोची डायनेस्टी था,
ओके।
तो यहाँ पे है नहीं ऑब्वियसली। तो मेरे ख्याल से वो चेर के बाद ही है, और शायद ये चेला चोला और पंड्या जो है साथ में है मेरे ख्याल से,
हम्म।
जहाँ तक मेरे को याद है कि ये कंटेम्प्रेरी हैं और विजयनगर ही है जो कि बाद में आया है। एक तो वो वैसे भी हो जाएगा लॉजिक से कि ये सब साथ में साथ में आए हैं।
तो चोला चोला जो थे चो चोला जो थे, परंतु वो चोला जो थे वो चेरा और पांड्या के बाद में भी थे, एग्जिस्ट करते थे। तो थोड़ा सा ये प्रश्न डिफिकल्ट है, ये डिफिकल्ट थोड़ा सवाल है।
हाँ, हो सकता है। हाँ, तो अर्लीस्ट अर्लीस्ट भी पूछ रहे हैं।
हाँ, लिस्ट भी पूछ रहा है।
अगर अर्लीस्ट होता तो उस हिसाब से होता, उस हिसाब से हो जाता कि सबसे पहले अगर हैं तो फिर चोला, मतलब वो बहुत ही ज्यादा डिप- बहुत कम प्रोबेबिलिटी है उस चीज की होने की कि जब चे- चेरा और पंड्या खत्म हो गए और चोला जब राइज कर रहा है तब जाके सबसे पहली बार जूस आए, वो एक ही कंडीशन है मेरे ख्याल से। और बाकी वो चीज तो मेरे को वो तो नॉलेज से था, ये थोड़ा लॉजिक बोल रहा है बाकी।
मैं अगर मुझे टाइम दीजिएगा तो मैं दिखा भी सकता हूँ कहाँ पर मैंने पढ़ा था उसको।
हाँ, वो तो कट कर लेना।
ये विश मूर से ये आ गया। के देखिए, कोई बारबोसा करके जो बंदा था वो गए थे कृष्ण देवा का कोर्ट में, और यहाँ पर इन्हें चार धर्म का जिक्र किया हुआ है, क्रिश्चियन, ज्यू, मूर और हिंदू।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ।
यहाँ पर मैंने पढ़ा था ये।
अच्छा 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 अच्छा, सही है सही है सही है।
ठीक है, तो फाइव का आंसर
बारबोसा यानी कि क्या, बारबोसा यानी कहाँ से है?
बारबोसा। ये देखना देखने वाला चीज है, बारबोसा कहाँ का बंदा है।
हाँ।
ये देखने वाला।
हम्म, बहुत लोग आए हैं ना विजयनगर एम्पायर में, बहुत ही लोग आए हैं। न्यूनेज आया है, डिकॉन्टी आया है, ये अब्दुल रजाक आया, अभी बारबोसा भी है, और फेडरिचीनी वगैरह कुछ कुछ ऐसे बहुत सारे लोग आए हैं।
इसका आंसर संजोग से डी ही है,
चलिए, सही है, सही है।
लेकिन ये अच्छा सवाल है। ओके, अमरावती, अमरावती, ऐहोल, तंजावुर, हालेबिड, होयसाला, चोलास, सतवानास, चालुक्यास और पांडेस, पांड्यास। जहाँ तक मुझे याद है, अ, अमरावती जो था सातवाना का कैपिटल था या फिर कुछ तो था, बहुत इंपॉर्टेंट था। जो मैंने हाँ तीन सिघाना पढ़ा है, उसमें जो तीन स्कूल है, गांधारा, मथुरा और अमरावती, तीन स्कूल ऑफ आर्ट है, उसमें अमरावती के नीचे सातवाना लिखा हुआ था, मुझे याद आ रहा है।
हाँ, कैपिटल ही है, कैपिटल ही है। हम्म। जी बिल्कुल, कैपिटल ही है।
और कैपिटल ही है। और हालेबिड जो है आपका होयसाला का कैपिटल था, और एक और कैपिटल था उसका हालेबिड के साथ बादामी, शायद बादामी भी है उनका कैपिटल। तो डी का तो वन हो जाएगा और ए का थ्री हो।
नहीं, हालेबिद और बेलूर होता है ना।
बेलूर, बेलूर, ओके बेलूर है, बोल बेलूर है, हाँ।
हाँ, बादामी, बादामी,
बादामी तो चालुक्य का है।
बादामी तो चालुक्य, चालुक्य हो गया।
हम्म, चालुक्य का है।
हाँ।
चालुक्य तीन जगह थे, बादामी में, कल्याणी में और वेंगी में।
हाँ।
ओके, तो ए सी हो जाएगा मेरे हिसाब से। दो जन का निकल गया तो ए का थ्री और डी का वन।
जी हाँ। अच्छा, अब इसमें एक चीज मुझे बतानी है।
हम्म
जब भी ऐसा कोई सिटी वगैरह हो ना, ancient history टाइप्स में, तो इनके जरूर दो नाम होते हैं, हर शहर के होते हैं। वो जरूर जरूर का मतलब काफी चांसेस होते हैं।
हम्म
जैसे अभी आप अमरावती का मैं स्पॉइलर नहीं दूँगा, आगे जब देखेंगे तब दिखा, तब देखे देखना कि जिस पेपर को बहुत मुश्किल बताया गया था उसका सोल्यूशन किस तरह से पीवाईक्यू से निकला है, उसका बाद में पता चलेगा। पर जैसे ये हो गया आपका थंजावुर, थांजे के नाम से भी जाना जाता है, और आयहोल को आयावुर, आयावुर के नाम से भी जा, जाना जाता है।
हाँ जी।
तो, तो ये सब जो है देख लेने चाहिए, और फिर इससे थोड़ा आगे जब कभी दूसरे नाम से आए तो कंफ्यूज ना हो।
हम्म
सब कुछ PYQs में से ही उठा उठा के अगर डाल रहे हैं तो वो आपके ऊपर हो जाएगा कि यार PYQs में भी आया और फिर भी मैंने नहीं देखा, मेरी गलती है।
सही बात।
अब पाँच किताबें पढ़ो या फिर PYQs ध्यान से पढ़ो, चॉइस आपकी है।
हाँ, सिक्स का आंसर सी है। सही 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 बेटा।
ये इसमें नाम लिख देना इन सबके लिए, पीडीएफ के लिए सबके एक एक नाम लिख दीजिएगा।
मूविंग एट the इन सबका ना, ओके ठीक है, जो भी इनका नाम हो, तो दूसरा नाम है तीसरा नाम है वो मैं लिख दूंगा साइड में।
हाँ हाँ।
Okay, so village was the basic unit of Chola administration, सही बात है ये। Chola kingdom was on the decline in the ninth century, नहीं नहीं, जो राजा राजा, राजा राजा जो, जो थे और राजेंद्र चो-, चोला जो थे थाउजेंड एडी के आसपास, ग्यारह सौ, हाँ उसके आसपास थे वो।
थाउजेंड एडी
अमो, अमोघ वर्ष, हाँ, Amoghavarsha is the best remembered of the Chola kings, नहीं अमोघ वर्षा जो थे तो राष्ट्रकूटा किंग थे, तो ये तो निकल जाएगा, डी तो नहीं है, ए सही होगा इसका, सात का ए बहुत ही आस-, आसान है,
हजार सत्रह वगैरह। हाँ। बस।
सेवन का A. Okay, which one of the following was the name of salt tax in ancient India? Okay. भागा, ये मुझे नहीं पता, भागा, वलियाम, उपायम, हिरण्या। इन सॉल्ट टैक्स देखा है मैंने कहीं ना कहीं तो पढ़ा है एनसीईआरटी में, बट मुझे याद नहीं आ रहा, ये वर्ड्स याद रहते नहीं है।
जो ये मैंने देखा है ये तमिलनाडु बोर्ड की हिस्ट्री में, साउथ वाले नहीं, गुप्ता के लिए देखा था।
हम्म।
उसके अंदर भाग तो लिखा हुआ था, भाग एग्रीकल्चरल टैक्स, एग्रीकल्चरल टैक्स है।
हाँ भाग तो ठीक है, हाँ वो तो एग्रीकल्चर है, हाँ।
और हिरण्य हिरण्य गर्भ एक प्रक्रिया लिखी हुई है एनसीईआरटी में, जो कि गोल्ड गोल्डन वूम्ब कहा जाता है।
ओके okay okay
ये एक तरीके से कुछ ऐसा होता है कि राजा का करना पड़ता है द्विज बॉन्ड करने के लिए समथिंग।
okay okay.
तो हिरण्य का मतलब गोल्ड होता है।
Gold worm, gold worm राजा के लिए,
हिरण्य गर्भ। हाँ, राजा को कुछ करा जाता है, कोई सेरेमनी होती है वो, उससे कुछ होता है, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है।
ठीक है
सेरेमनी है वो।
ठीक है,
तो वो ग- हिरण्य गर्भ है, तो हिरण्य का मतलब गोल्ड होता है।
हम्म, ओके ओके,
तो ये चीज तो सॉल्ट से रिलेटेड नहीं है, तो ये दो तो कट गए।
हम्म
उपयम और वलियम में हुआ। अब यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है बिल्कुल ही, ये कोई आइडिया नहीं है।
हम्म ठीक है, हो सकता है जब हम लोग नेक्स्ट बार लगाएं ज्यादा नॉलेज बेस के साथ आएंगे तो शायद इसको सॉल्व कर पाएंगे। थोड़ा सा नॉलेज अगर होता हम लोग को, जैसे वालिया का मतलब क्या होता अगर हम लोग को पता होता, या उप्पा का मतलब क्या होता अगर हमें पता होता, तो कहीं ना कहीं हम लोग इस पे काम कर सकते थे।
हम्म। हाँ हाँ
हो सकता है दूसरी बार पढ़े तो कुछ तो मिल जाए हमें।
हाँ।
ओके, उप्पायम है इसका आंसर,
उपयम।
ठीक है।
अब यही फायदा हो गया कि अगर हम देख लिए कि वलियाम का मतलब हम लोग अगर वलिया का मतलब पता होता तो फायदा होता। तो जब हम लोग नेक्स्ट बार पढ़ेंगे तो वलिया वाला वर्ड मेरा दिमाग ढूंढता रहेगा, भाई भाई वलिया किधर है, वलिया किधर है।
हाँ।
तो इस तरीके से वहां पर हम लोग को <laughs> वर्ड मिल जाएगा और इस तरह से नॉलेज बेस बढ़ता है हम लोग का और लॉजिक लगता है।
हाँ
<laughs> Okay, one of the major towns in the Satavahana. Okay, Satavahana का हमने अरिक्का मेडू, अरिक्का मेडू आंध्र में है, सॉरी तमिलनाडु में है, कोरकई भी तमिलनाडु में है।
तमिल पुडुचेरी तमिलनाडु।
मास्की जो था ये अशोका के समय था, अशोका का पिलर देखा था हमने, आंध्र में था, आंध्र, आंध्र कर्नाटका उसी के आसपास था।
कर्नाटक। हाँ। कर्नाटक।
ओके, कर्नाटक।
हाँ।
और प्रतिष्ठान जो है ये कैपिटल रह चुका है सातवाना का।
हाँ।
हाँ, तो इससे यही साबित होता है कि भाई जितने कैपिटल है <laughs> वो देख लो, वो देख लो, वो जरूरी।
हाँ। PYQs देखो, PYQs में जित- बहुत शहर हैं, अपने आप ही हो जाएगा।
हम्म हम्म एटलीस्ट तो ये करना ही है। अगर ये हो गया उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट लेवल जाना है। जो एनसीईआरटी में जितने कैपिटल दे रखे हैं उनका एक लिस्ट बना के रख लो।
हाँ।
Which of the following is considered to be the work, work होगा, वर्ल्ड्स, ओके वर्ल्ड्स होगा, world's greatest iconographical creations made by the Sthapatis.
बिल्कुल।
Sthapatis का मतलब मुझे नहीं पता। Sthapatis South India particularly during the Chola period. कुछ तो बहुत बड़ा होगा चोला पीरियड में, चोला पीरियड में वो देखना है मुझे। महिष, Mahishasura Mardini, Nataraja, Somaskanda, Rama. Okay okay, option से मुझे समझ में आ गया कि ये चारों जो है उनमें से सबसे बड़ा मुझे लगता है कि नटराज है।
जी, वो तो बहुत फेमस है, जिसमें वो जो ब्रॉन्ज इमेज है वो बहुत ज्यादा वो बहुत ज्यादा फेमस है।
नटराज, हाँ, ब्रॉन्ज इमेज है।
यूनेस्को से कुछ अवार्ड अवार्ड भी मिला है उसको आई गेस।
ओके, लेकिन इस बार इसकी आने की संभावना बहुत ज्यादा है। अ, उस ब्रॉन्ज इमेज के बारे में पूछ सकता है, उसके डीप में जा सकता है यूपीएससी, क्योंकि इस बार तो ना, नाम पूछ लिया लेकिन डीप में जा सकता है।
हाँ।
और कारण इसका ये है कि ये चीज न्यूज में है, वो जो अभी हम लोग का नया पार्लियामेंट बना है उसके बाहर में बड़ा सा नटराज का पीछे बनाया गया है, बड़ा सा स्टेचू है।
हाँ, और उसमें वो एक सिंग सिंगुपोल है, क्या नाम है उसका?
<laughs> सेंगुल, सेंगुल,
एक जो सेंगलोल, सेंगुल, सिंगुल पोल, सिंगुल पोल जो है, जो एक पोल वहां पे दिया गया है, वो भी चोला पीरियड का ही है।
हाँ सेंगुल नाम है। हाँ पोल है वो टाइप। हाँ हाँ, वो भी चोला पीरियड का। तो इन दोनों के बारे में थोड़ा सा पढ़ना आवश्यक हो जाता है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो टेन का हमारा बी हो जाएगा। बाकी हम तीनों के बारे में मुझे नहीं पता है। रामा तो ठीक है, भगवान का नाम है। बाकी इन दोनों, महिषा,
हाँ, महिषासुर मर्दिनी तो आपकी माता हो गई।
ये शायद ये दुर्गा माता का नाम है, दुर्गा माता का नाम है।
हाँ, दुर्गा माता का नाम हो गया।
हम्म
सोमस्कंद आपका शिव जी हो गए, सोम ऋषि हैं वो।
ओके, सोमस्कंद, सोमस्कंद शिव जी है। ओके, सोमस, एक सोमा ऋषि भी है ना, सोमस ऋषि।
हाँ, स्कंद है ना, सोम स्कंद, ये सोम स्कंद है।
शायद शिव के अवतार है वो।
अब मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता तो मैं गेस नहीं मारूँगा, छोड़ो।
Okay okay okay. Uh, uh, a lot of details regarding the village administration under the Chola is provided by the inscription at Uttiramerur.
हाँ।
ये मैंने पहले भी इस नाम का जिक्र किया था कि उत्तरामेरूर इंस्क्रिप्शन अभी भी बहुत न्यूज में है, क्योंकि चोला पीरियड का जो आ, ये है लोकल पंचायत और लोकल गवर्नमेंट, रूरल डेमोक्रेसी, ये काफी फेमस चल रहा है अभी, काफी न्यूज में चल रहा है ये, तो इसका आंसर डी हो जाएगा।
हम्म। हम्म, हाँ। हाँ, इसमें ये भी है, दोबारा दिखाइए कि अगर मान लीजिए नहीं पता है तो भी लॉजिक से हो सकता है, क्योंकि भाई विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करी है, बाकी सारे देख लीजिए, थंजावुर, कांचीपुरम और उरैयूर, तीनों सिटीज हैं, तीनों अर्बन एरियाज हैं चोलास के, कांचीपुरम, थंजावुर और उरैयूर।
हम्म। ओके ओके, क्या? हम्म। वाओ वाह वाह,
और विलेज एडमिनिस्ट्रेशन की बात करिए, एक बच गया उत्तर मेरूर।
ये काफी अच्छा लॉजिक था, ये भी देखा जा सकता है, काफी सही, काफी सही।
जी।
The bronze icons of Nataraja cast during the Chola period invariably show the deity of deity of ये चार हैंड होगा, चार हैंड देखा है मैंने ऐसे करके, चार हाथ है। अब यूपीएससी पूछ सकता है भाई चारों हाथ में क्या क्या है, वो भी पूछ सकता है भाई।
हम्म। हाँ, पोज वो है, सब कुछ है, वो ध्यान से देखना पड़ता है, वो देखना है अभी मुझे भी।
हाँ, और उससे भी इम्पोर्टेंट ये पूछ सकता है कि वो हाथ जो है, वो जो चीज है उसमें वो क्या सिग्निफाई कर रहा है, वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हाँ, वो हाथ और वो जो रिंग है, वो क- मुझे इतना पता है वो डिस्ट्रक्शन और कंस्ट्रक्शन का साइकिल के बारे में है।
हाँ। हाँ, और जो नीचे एक बॉडी है, शायद कोई राक्षस का बॉडी है, जिनके ऊपर उन्होंने पैर रखे हुए हैं, उसका क्या सिग्निफिकेंस है? तो मैं पढ़ा था उसका सिग्निफिकेंस क्या है कि आप अपने जो आपका टेम्पटेशन है उसको आप दाब दो, मार दो, ऐसा करके, ऐसा करके उसका मतलब है। तो इस तरह से सिग्निफिकेंस आपको, हाँ, कौन कर कर लो, इस तरह से आपको सारे का सिग्निफिकेंस पता होना चाहिए, क्योंकि इस बार वो इंपॉर्टेंट है।
कॉन्कर कर लो।
Which one of the Chola kings conquered Ceylon? अभी देखा हमने कि वो राजेंद्र थे जो कंप्लीटली उसको कब्जा कर लिए थे। थर्टीन का सी हो जाएगा। Hoysala monuments are found at Hoysala का अभी हमने देखा कि कैपिटल जो है होयसाला का हालेबिड था, एक और कैपिटल था उसका बेलूर, ठीक है, तो इसका आंसर चौदह का बी हो जाएगा। देखिए दो बार कैपिटल पूछ दिया है तो कैपिटल आपको एकदम इनग्रेन होना चाहिए भाई।
हाँ, ये श्रृंगेर एंड धारवाड़, हम्पी एंड हॉस्पर पता होना चाहिए कहाँ है।
हाँ, इस, इस सब के बारे में हम्म,
हम्पी जैसे विजयनगर का पता होगा सबको। श्रृंगेरी कर्नाटक में है।
बिल्कुल, श्रृंगेरी कर्नाटक में है। हॉस्पेर मैंने पहली बार सुन रहा हूँ, हॉस्पेर आप देखेंगे?
हाँ, हॉस्पर मैं पहली बार देख रहा हूँ।
ठीक है, मैं कर दूँगा इस।
इसीलिए तो PYQs बहुत बढ़िया होते हैं, हर चीज नई नई प- पता चलती चली जाती है, एक आध बार से ज्यादा करो पता चलता चला जाएगा।
हाँ हम्म।
मैं इसको लिख दूंगा बगल में, काफी एम्पल जगह है, क्या क्या है ये लिख दूंगा मैं इसको। Okay. The Cholas defeated Pandya and Cheras ruler and established established their domination over the peninsular Indian in the early medieval times. ये सही बात है, हजार एडी हमने देखा कि हजार एडी जो है अर्ली मेडिवल टाइम कहा जाता है, और उस समय चोला जो थे काफी बढ़िया से कॉन्कर किए थे, सबको हरा के खत्म कर दिए थे।
हम्म।
Chola sent an expedition against Sailendra Empire of Southeast Asia and conquered some of the areas. Obviously सही है, अभी हमने देखा ऊपर में कि जो राजा राजा चोला जो थे वो शैलेंद्र डायनेस्टी को कब्जा कर लिए थे, दोनों सही है, ठीक है, सही हो।
हाँ अभी देखे भेजे थे। जी दोनों सही है।
Ikshvaku Ikshvaku rulers of southern India, Ikshvaku Ikshvaku rulers of southern India were antagonistic towards Buddhism.
Ikshvaku Ikshvaku.
देखिए फिर वही वाला कॉन्सेप्ट लगाएंगे जो पिछले सवाल में मैंने लगाया था कि भाई इक्ष्वाकु के अंदर में बहुत सारे रूलर्स हो सकते हैं, कोई एक रूलर तो होगा नहीं, दस रूलर तो होगा नहीं। इक्ष्वाकु का जो डायनेस्टी है बहुत समय से चलता रहा होगा, छोटा होगा, कभी बड़ा हुआ होगा, फिर छोटा हुआ होगा, तो बहुत रूलर्स होंगे, तो सारे के सारे बुद्धिज्म के खिलाफ तो नहीं होंगे, इसको तो आप हटा सकते हो, ठीक है। Pala rulers of eastern India were patrons of Buddhism, ये भी कह सकते हो आप, क्योंकि पाला रूलर्स में बहुत सारे रूलर रूलर्स होंगे, कोई ना कोई आपको बुद्धिज्म को पेट्रोन किया होगा, अगर आपको नहीं पता है नॉलेज तो। लेकिन अगर आप एनसीईआरटी पढ़े हैं ध्यान से तो पता होगा कि पाला जो थे बुद्धिज्म को बहुत अच्छे से प्रमोट किए थे।
जी।
जो नालंदा यूनिवर्सिटी है, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है, उदंतपुर यूनिवर्सिटी है, सारे के सारे आपका पाला के अंदर में ही पेट्रोनाइज मिला था इनको।
जी।
तो आंसर आपका टू ओनली हो जाएगा
बिल्कुल। <clears throat>
सोलह का भी। Who among the following laid the foundation of Rashtrakuta Empire? देखिए अमोघ वर्षा अमोस लिखा हुआ है,
ये तो नोन नोन फैक्ट है, नोन फैक्ट है दंती दुर्गा।
हाँ बिल्कुल दंती दुर्गा होगा आपको। इसका मतलब ये है कि आपको सारे डायनेस्टी का फाउंडर के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है,
हाँ एनसीईआरटी एक बार भी पढ़ेंगे तो ये सब तो पता होगा। ये वाले जो सवाल हैं ये तो आपके कंप्लीट बेसिक्स है।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए बाकी चारों जो लोग हैं ना, सारे के सारे राष्ट्रकूटा से ही बिलोंग करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए सब।
जी।
सत्रह का आंसर भाई बी, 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 सत्रह का बी, ठीक है। What is are common to the two historical places known Ajanta and Mahabalipuram? Both were built in the same period. Mahabalipuram जो है पांड्या बनाए थे और अजंता जो है ठीक है, गुप्ता के समय शुरू हुआ था, बट ठीक है बहुत समय तक बन, बनते रहा था ये।
गुप्ता देखा था हमने अभी।
Both belong to the same religious denomination, नहीं, this is completely wrong. Mahabalipuram Hinduism के लिए था और अजंता जो है बुद्धिज्म के लिए था, तो ये तो पक्का गलत है, तो आपका टू हट जाएगा तो दो ऑप्शन बचता है।
हाँ।
Both have rock cut monuments, सही बात है, अजंता में रॉक कट केव्स बनाए गए थे और महाबलीपुरम में रॉक कट टेम्पल्स बनाए गए थे, बट दोनों रॉक कट ही था। ठीक है, तो थर्ड सही है आपका। पहला हमको दोबारा देखना, both were built in the same period. Pandya जो थे पहले थे, अजंता जो थे बाद में थे। पांड्या जो थे आ, मुझे लगता है जहां तक मुझे पता
नहीं नहीं, अजंता पहले हो गया। अजंता पहले हो गया ना, गुप्ता थे।
है, और पांड्या
महाबलीपुरम यानी कि आपका महेंद्र वर्मन, महेंद्र वर्मन आपका 800 एडी, 800 एडी में उसने महाबलीपुरम के बनाए हैं।
ओके
ये अर्जुन पिनांस और वो पांडव रथ, ये तब के बने हुए हैं।
ओके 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 तो
और अजंता आपका कम से कम गुप्ता के टाइम पे, यानी कि एक ऐसा टाइम जरूर था जब अजंता एग्जिस्ट कर रहा था और महाबलीपुरम का कोई भी चीज एग्जिस्ट नहीं कर रहा था।
हम्म परंतु परंतु अजंता बहुत लंबे समय तक बनते आ रहा था और बीच में कहीं महाबलीपुरम बना होगा, तो क्या कह सकते हैं कि दोनों सेम पीरियड में नहीं बना था?
जी। हाँ बोल सकते हैं ना, 600 एडी में था ये सच,
ठीक है, तो बहुत सारा ऐसा टाइम पीरियड रहा होगा कि वो दोनों साथ में नहीं बन रहे होंगे।
ये सच था कि हाँ हाँ,
हम्म ठीक है, ठीक है,
both were built in the same period के लिए एक एग्जांपल ही काफी है डिनाई करने के लिए।
हम्म ठीक है, अठारह का बी होगा।
काउंटर कर दिया ना हमने बस कि भाई 600 एडी के बारे में बताओ, वर दे बिल्ट दे देन, तो नो बोल देगा, तो फर्स्ट गलत हो गया।
हाँ हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Okay, according to Portuguese writer Nunes, the women in Vijayanagar Empire were expert in which of the following areas? Okay, तो जब मैं पहली बार इस सवाल को सॉल्व कर रहा था 2022-22 के आसपास, 22-23 के आसपास, तो मुझे पता नहीं था विजयनगर के बारे में, मेरे पास नॉलेज बेस बहुत कम था, परंतु बस इतना पता था कि विजयनगर के एम्पायर में महिलाओं को ठीक ठाक आज़ादी दी गई थी बाकी डायनेस्टीज के कंपैरिजन में। तो मैंने लगा कि भाई ठीक है, एस्ट्रोलॉजी और सूत सेइंग जो है बहुत हद तक सिमिलर चीज लगता है। एस्ट्रोलॉजी में आपको भी पढ़ने की आवश्यकता है, मैथ्स वैथ्स लगेंगे उसमें। एस्ट्रोलॉजी और सूत सेइंग भी आपको बोलते हैं भविष्यवाणी करना, तो एस्ट्रोलॉजी के थ्रू ही बहुत लोग भविष्यवाणी करते हैं। तो मुझे लगा कि भाई टू और फोर कॉम्प्लीमेंट्री है, तो टू फोर तो होने ही चाहिए। तो सी डी बचता है, ए बी तो कट जाएगा।
करेक्ट।
उसके बाद मैं लगाया कि यार अकाउंटिंग में मैथ्स लगता है और एस्ट्रोलॉजी में भी मैथ्स लगता है। अगर महिलाओं मैथ्स का काम कर रही है एस्ट्रोलॉजी में, तो अकाउंटिंग जैसे छोटा मोटा काम क्यों नहीं करेगी वो?
एकदम।
ऑब्वियसली करेगी। तो यहाँ से आपका एक ही ऑप्शन बचेगा डी, टू थ्री फोर सिर्फ एक ही ऑप्शन है। अब अगर टू थ्री फोर, हाँ टू थ्री फोर भी अगर एक, एक ऑप्शन होता और वन टू थ्री फोर भी एक, एक ऑप्शन होता तब मैं फंस जाता, लेकिन यूपीएससी जानता है कि कहाँ तक फंसाना है और कहाँ तक देना है।
लाजवाब लॉजिक भाई। एकदम सही।
<laughs> तो हम्म, बिल्कुल, तो इसका आंसर डी हो जाएगा।
बस बिल्कुल।
भाई महिलाएं जो है रेसलिंग भी करती थी, इसका डी हो जाएगा भाई। Okay, with reference to ancient, sorry ancient South India, Korkai, Poompuhar and Muchiri. देखिए ये सवाल रिपीटेड है, तेईस का सवाल है, परंतु ये सवाल रिपीटेड है।
रिपीटेड है।
नाइनटीन एटीज में, नाइनटीन नाइनटीज में कोरकई वर्ड मेंशन की गई थी और वहां पर भी आंसर पोर्ट था। तो अगर आप पीवाईक्यू किए तो हाँ।
अभी देखा है हमने भी, हमने हमने भी देखा है कि कोरकई एक और बार करा है, अभी जस्ट देखा था हमने कोरकई का मेंशन।
हम्म, हम्म, हम्म। ये रहा, ये रहा सातवाना में कोरकई, बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में अरिकामेदु प्रतिष्ठान कोरकई।
इसके पहले भी एक बार कहीं मिला हुआ है शायद, जहां तक मुझे याद आ रहा है।
और आप यकीन मानिए कि 2023 का जब पेपर निकला था और उसके बाद जब एनालिसिस करने बैठे थे लोग, तो सब ये बोल रहे थे ये और एक वो आपका अ, दंड कटक वाला जो है, धंधे कटक वाला जो सवाल है,
हम्म। कन्या कटका, हम।
है ना, वो ये पता नहीं कहाँ से लिख दिए, एनसीईआरटी में कहीं नहीं है, ऐसा पेपर क्यों बनाया, वैसा पेपर क्यों बनाया, इतना कठिन, पता नहीं आगे से कहाँ से पूछेंगे, सब ये बोल रहे थे।
हम्म, हम्म। <laughs>
और तब मैं भी यही गीत गाता था जब पीवाईक्यू नहीं करता था मैं।
हाँ।
फिर मेरे को अब जब देखने को मिल रहा है तो भाई PYQs में है आंसर सारे, और अगर वो एग्जैक्ट पीवाईक्यू का नहीं है तो पीवाईक्यू के नॉलेज से तो हो ही जाएगा।
हम्म,
लॉजिक लगाओ, पीवाईक्यू करो, एनसीईआरटी करो, बस हो गया।
हम्म। और पिछले साल मैंने सिर्फ दस साल का किया था, ठीक है।
हाँ करो बढ़िया, जैसे हम बताएं।
<laughs> इस, इस कारण से मुझे कोरकई दिखा नहीं था और मेरा पता नहीं मैं छोड़ दिया होगा या फिर गलत किया होगा, कुछ तो किया होगा मैंने इसमें।
हाँ जी
परंतु अब मजा आ रहा है, अब दिख रहा कि भाई दिस वर्क्स।
बिल्कुल।
ओके।
हाँ ये वाला, ये वाला सवाल मैं सॉल्व करा था सही से। क्यों? क्योंकि मैंने तमिलनाडु बोर्ड की पढ़ा हुआ, पढ़ा हुआ था, उसमें मुचीरी की जगह मुजीरी लिखा हुआ था और मैंने मारा था इसको पोर्ट्स पर।
<laughs> अच्छा अच्छा।
भाई मैंने एक एक्स्ट्रा सोर्स पढ़ा था ना, पूरी किताब पढ़ी थी, उसमें से एक शब्द, कितना किस्मत की बात होगी कि मुझे वो एक शब्द याद रह गया।
हाँ।
किस्मत है वो।
बिल्कुल।
इतनी सारी बड़ी किताब में मुझे एक शब्द था जो कि इस पेपर में याद करने के लिए इनफ था मेरे को सॉल्व करने के लिए। ऐसे कितने सारे होंगे जो कि मुझे याद नहीं होंगे, आगे होगा कभी याद नहीं होगा। पर भाई पीवाईक्यू करने थे, अभी तक हमने कितने किए हैं, हमने 200 सवाल कर लिए होंगे बस।
हाँ।
200 सवाल करने में कितना समय लगता है, और सवालों को आसा, याद करना कितना ज्यादा आसान होता है एज कंपेयर टू कोई पूरी किताब पढ़ना।
बिल्कुल।
जमीन आसमान का अंतर है जी।
बिल्कुल। तो ये हमारा एपिसोड खत्म हो रहा है यहाँ पे। हम लोग अपने नेक्स्ट एपिसोड में culture, literature, dance and traditions के ऊपर बात करेंगे। ये जो वाला पार्ट है काफी डिफिकल्ट पार्ट है <laughs> पार्ट है, काफी चीजें याद रखनी पड़ती है इसमें, लॉजिक बहुत कम लगता है, बट फिर भी हम लोग लॉजिक लगाने का प्रयास करेंगे जितना हो सके। तो thank you, thank you everyone for listening. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में।